हेलो, आज हम लोग करेंगे एक Landscape sketch. ओके, जैसा कि मैं अभी आप लोगों को Landscape के बारे बता रहा हूँ और लास्ट वीडियो मैंने आप लोगों को Landscape में डिवाइड लाइन के बारे बताया था, ठीक है। तो Landscape का वो पहला वीडियो है। Landscape sketch करने के लिए या पेंट करने के लिए जब तक आप डिवाइड लाइन को नहीं समझोगे आप कभी भी एक अच्छा Landscape नहीं बना सकते, चाहे पेंसिल से चाहे आप कलर के साथ, ठीक है। डिवाइड लाइन नहीं समझोगे वो हमेशा एक बच्चों जैसा ही पेंटिंग बनेगा। इसलिए Landscape का जो पहला स्टेप है वो है डिवाइड लाइन को समझना कि कहाँ से डिवाइड होता है, ठीक है। मैंने वीडियो बहुत डिटेल में बनाया है, जो भी नहीं देखे हो तो जाके देख लेना। Landscape एक डिवाइड लाइन के साथ ही हो जाता है अगर आप सही जगह से डिवाइड करने जानते हो तो, ठीक है। उसमें हज़ार तरह की चीज़ों को बनाने का कोई ज़रूरत नहीं होता है। एक सिंपल सा सुंदर सा Landscape बना सकते हो अगर आप सही जगह से डिवाइड लाइन को खींचना जानते हो तो, अगर ढूंढना जानते हो डिवाइड लाइन को तो, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, जाके देख लेना। आज हम लोग एक कंप्लीट Sketch बनाएंगे उसी डिवाइड लाइन के ऊपर, मैं आप लोगों को बना के दिखाऊंगा। आज का वीडियो थोड़ा डिटेल में होगा, Sketch करेंगे हम लोग एक Landscape को। यहाँ पर मेरे पास कुछ रेफरेंस है जिसके साथ में, ठीक है, हम लोग इसको बनाएंगे। ये एक पेंटिंग है, ऑयल पेंटिंग है, बट मुझे नहीं पता किस आर्टिस्ट का है, लेकिन ये एक पेंटिंग है जिसको हम लोग Sketch में काम करेंगे। ओके, इससे मुझे सिर्फ आइडिया लेना है, हम लोगों को सिर्फ सीखना है, ठीक है। स्टार्ट करते हैं, और जो भी चैनल पे नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर देना और बेल आइकन को हिट करके रखना ताकि मैं एवरी डे वीडियो डालता हूँ अभी Drawing से रिलेटेड, और बहुत डिटेल में रियल टाइम वीडियो होता है तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अब अपने Drawing sketching को बहुत अच्छे से इम्प्रूव कर सकते हो, ठीक है। <clears throat> सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक डिवाइड लाइन लेंगे, और आज मैं जो पेपर ले रहा हूँ वो कार्ट्रिज सीट है 140 GSM वाला। आज आ, ये पेपर नहीं है, जेरोक्स पेपर नहीं है आज। तो सबसे पहले एक डिवाइड करना है, ठीक है। जैसा कि यहाँ रेफरेंस में आप देख रहे हो, इसका डिवाइड लाइन देखो, ये जो ज़मीन का लास्ट छोर देख रहे हो ना, इससे डिवाइड करना होगा आपको बस। और यहाँ से यहाँ तक ये आसमान का है एरिया, ठीक है। ये मत देखो कि ये पेड़ है, ये पेड़ जो है ना वो ज़मीन से निकला हुआ है, इसलिए ये आसमान का ही एरिया, ये हवा में है। तो आपको ज़मीन का एरिया यहाँ तक लेना है, ठीक है। तो कितना डिवाइड करना है, पेपर का वन थर्ड, ठीक है। आसमान हमेशा ज़्यादा होता है और ज़मीन कम दिख रहा होता है, ठीक है। इस सिचुएशन में कई बार आप रेफरेंस में अगर आप बनाएंगे, अगर तीन किलोमीटर एरिया पाँच किलोमीटर एरिया को बना रहे हैं तो ये जो ज़मीन का छोर है वो ऊपर चला जाएगा, आसमान कम और ज़मीन कम दिखेगा। लेकिन तब जब एकदम खुले मैदान को देख रहे हो आप, कोई ग्राउंड देख रहे हो, बहुत लंबा चौड़ा दूर दूर तक बंजर जगह को देख रहे हो, उस सिचुएशन में ज़मीन ज़्यादा और आसमान कम दिखता है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, डिवाइड लाइन करना है। और अब ढूंढना है आपको कि जितना कुछ यहाँ पे घर पेड़ वगैरह जो कुछ है वो डिवाइड लाइन में है या पहले है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ आपको, जैसे ये वाला घर है, ये डिवाइड लाइन में नहीं है, ठीक है। ये वाला घर है, ये भी डिवाइड लाइन में नहीं है। डिवाइड लाइन में कौन है, ये पीछे का पेड़ वगैरह ये सब, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करना है जो घर के लिए थोड़ा डिटेल में होगा Drawing और Sketch. मैं एक कंप्लीट Sketch बना के दिखा रहा हूँ आज आप लोगों को, बट फिर भी कोशिश करेंगे कि थोड़ा रेंडम ही हो, टाइम कम हो। एक्चुअली जब कम टाइम में वीडियो बनाना चाहो ना तो फिर ऐसे टाइम निकलता है पता ही नहीं चलता कि कब दस पंद्रह मिनट हो जाता है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि कम टाइम में आप लोगों को बताऊँ, वीडियो का लेंथ कम हो ताकि आप पूरा देख सकें। बहुत लोग सिर्फ इसलिए नहीं देखते वीडियो को कि इतना लंबा वीडियो है। अगर आप वीडियो देखोगे ना, अगर आप सीखने के लिए देखोगे तो वो बीस मिनट का भी वीडियो है ना, आपको पता नहीं चलेगा और वो कम लगने लग जाएगा कि हो बीस मिनट का ही था। जिसको टाइम देख के सीखना है उसके लिए वीडियो नहीं है, तो वो लोग तो देखना भी मत मेरा रिटेंशन ख़राब करने के लिए, ठीक है। डिवाइड लाइन से ये पहले है इसलिए घर ये थोड़ा बड़ा हो रहा है, ठीक है। अब एक घर इससे पीछे होगा लेकिन डिवाइड लाइन से पहले होगा, तो ये घर क्या होगा, इससे छोटा होगा।
ओके, अब यहाँ से जो रास्ता आया हुआ है, अगर आपको ये लाइन, डिवाइड लाइन अगर आपको पता है ना कि कैसे खींचना है, कहाँ से खींचना है, आप किसी भी मीडियम के साथ करें Landscape, चाहे वो वाटर कलर, चाहे एक्रेलिक, चाहे वो Sketch करें, किसी भी आप मीडियम से करें काम, आपका एक अच्छा कॉम्पोजिशन के साथ Landscape निकलेगा। लेकिन अगर ये नहीं पता है तो कितनों मक्खन मार के पेंट कर लो, कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। इसलिए ध्यान यहाँ लगाना, सीखने का कोशिश करना। और मैंने बहुत डिटेल में बना बताया है, इसमें जाके Landscape का बेसिक डिटेल वाला देख लेना मेरा वीडियो, ठीक है। अब यहाँ से पेड़ वगैरह है, देखो पीछे का इसका जो डिवाइड लाइन है ना, ये क्या है, थोड़ा सा ये पहाड़ी एरिया टाइप है, तो इसको उठा दो, कोई दिक्कत नहीं। कई बार ऐसा होता है कि थोड़ा पहाड़ी टाइप हो, इधर वाला समतल है और इधर वाला थोड़ा पहाड़ जैसा उठा हुआ है, तो कोई दिक्कत नहीं है। हर जगह समतल ही हो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। अब यहाँ जो पेड़ वगैरह हैं एक्चुअली, ठीक है। अब अगर एक घर मैं यहाँ पे बना दूँ, एक घर मैं यहाँ पे बना दूँ बिल्कुल डिवाइड लाइन में, देखो कैसे मैं छोटा कर रहा हूँ, हालांकि यहाँ पे नहीं है, मैं खुद से इसको ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। एक पेड़ जो है वो कहाँ से निकल आएगा, यहाँ से बहुत दूर में है, तो पेड़ का इम्प्रेशन बन रहा है। ट्रंक बहुत मोटा नहीं रखना, ठीक है। डिस्टेंस के अकॉर्डिंग सब कुछ हाइड होने लगता है, याद रखना। किसी चीज़ को आप बहुत डिटेल में नहीं दिखा सकते हो अगर डिस्टेंस दिखाना चाह रहे हो तो। एक एक बात जो है ना वो बहुत ही आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव हो सकता है, लेकिन अगर आप उसको देखोगे तभी। इस Landscape को बनाने में एक लाइन भी मैं ऐसा नहीं चला रहा हूँ जिसको मैं अपने मन से चला के और बगैर बताए मैं निकल जाऊँ, इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देख लेना। एक पेड़ बना दिया, पीछे का झाड़ी जंगल वगैरह।
कुछ Drawing को मैं थोड़ा फास्ट निकाल रहा हूँ ताकि टाइम बच जाए। ठीक है, ये है डिवाइड लाइन। बाकी जो भी डिटेल होगा अभी हम लोग इसमें जैसे Sketch करेंगे थोड़ा सा डिटेल ऐड करते हुए चलेंगे। ठीक है, ये हो गया Sketch. अब हम लोग इसको करेंगे शेडिंग। ठीक है, Drawing हो गया। तो सबसे पहले हम लोग को क्या लेना है, पहले बैकग्राउंड लेना है। ठीक है, जो आपका घर है उसको बचा के रखना है, क्योंकि फोकस हमारा सीधे घर में होगा। बनाना बहुत कुछ को है लेकिन फोकस स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है पेंटिंग में, और नहीं तो जब आप Sketch को देखेंगे, पेंटिंग को देखेंगे, आपको समझ ही में नहीं आएगा कि इसको देखा कहाँ जा रहा है। इसलिए फोकस पे ज़रूर ध्यान दें। फोकल पॉइंट बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, बहुत क्लियर होना चाहिए कि आप किस चीज़ को दिखाना चाह रहे हैं पूरे सीन में। ठीक है, पूरे सीनरी में किसको दिखाना चाह रहे हैं। अब यहाँ पर मैं ये जो ग्राउंड है इसको भी थोड़ा सा ऑफ कर लेता हूँ, क्योंकि पेपर वाइट है, घर भी वाइट होगा और ग्राउंड भी वाइट होगा, तो सब कहीं ना कहीं मर्ज हो जाएगा। तो बाकी चीज़ों को थोड़ा ऑफ करना पड़ेगा ताकि घर जो हमारा है वो निकल कर बाहर आए। ठीक है, अब हम लोग को क्या लेना है, अब लेना है लाइट। लाइट लेंगे फिर हम लोग डिटेल करना इसमें शुरू करेंगे। ठीक है, ये चीज़ बहुत क्लियर रखना कि डिवाइड लाइन, ये डिवाइड लाइन है, ये वाला घर का बेस लाइन है और ये वाला घर का ये बेस लाइन है, और ये घर जो है वो डिवाइड लाइन में टिका हुआ है।
ठीक है। तो जो जितना पास आ रहा है वो थोड़ा बेस लाइन उसका बनता जा रहा है। अब हम लोग क्या करेंगे, एक डार्क पेंसिल लेते हैं, एट बी पेंसिल है, बहुत लाइट Sketch करेंगे हम लोग, कोशिश करेंगे थोड़ा, और डेप्थ के साथ हम लोग आ, निकालने का इसको कोशिश करेंगे। लाइट मैंने पहले दे दिया, अब डेप्थ हम लगाएंगे और इसको बाहर निकालने का कोशिश करेंगे। सबसे पहले क्या करना है आपको कि डिसाइड करना है कि आपको लाइट कहाँ से लेना है, ठीक है। तो लाइट हम इधर से लेंगे, ठीक है, यहाँ से। तो इधर का जो भी पोर्शन है वो लाइट होगा और इधर का जो भी है वो डार्क होगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस वाले पेड़ में, पेड़ को बिल्कुल डिटेल में नहीं बनाना है, क्योंकि पेड़ का एक डिस्टेंस है जिसके वजह से एक इम्प्रेशन या एक ग्रुप फॉर्म, ग्रुप फॉर्म में दिख रहा है, वो हमको डिटेल नहीं दिख रहा है वो। लेकिन जो पेंसिल आप चलाएंगे वो इम्प्रेशन दिखाने जैसा चलाएंगे आप, ये नहीं कि बिल्कुल खिचपिच सा भर दिया, वैसा नहीं। पेड़ बनाने के लिए एक्चुअली खिचपिच वाला स्ट्रोक ही होता है, बट उस पर भी एक आइडिया होना चाहिए। आपको पता होगा कि पेड़ का जो नेचर होता है ना वो बहुत सॉफ्ट होता है। तो जब आप पेंटिंग Sketch करते हैं ना, तो ये सब में आपका वो उसका नेचर दिखना चाहिए, सॉफ्टनेस होना चाहिए आपके Drawing में या पेंटिंग में, Sketch में। बहुत लोग बहुत हार्ड Sketch कर देते हैं, वो नहीं होना चाहिए। पेड़ का कैरेक्टर पकड़ में आना चाहिए कि हाँ बहुत सॉफ्ट लग रहा है। और Landscape अगर आप बनाना चाहते हैं तो कोशिश करें कि एक एक करके सीखने का। पेड़ बनाना सीखो, झाड़ी बनाना सीखो, घास बनाना सीखो, घर बनाना सीखो, हट वगैरह बनाना सीखो। और अगर ये सब पता नहीं रहेगा तो आप Landscape में क्या दिखाओगे, क्या जोड़ोगे, ठीक है। इन सब के बगैर आपका Landscape अधूरा है, इसलिए इन सब चीज़ों पे काम करना ज़रूरी होता है। आप इसे पीछा छुड़ा के नहीं भाग सकते। ट्री में मैंने पहले एक बार Sketch कर दिया है, एक लेयर मैंने पहले चढ़ा दिया है, और दोबारा सिर्फ आपको अंधेरा करना है, डार्क करना है। लाइट के ऑपोजिट आपको सिर्फ डार्क रखना है और डार्क करके निकालना है आपको बस। ट्रंक वगैरह कभी भी ख्याल रखें कि बहुत मोटा नहीं बनाना है, क्योंकि इसका डिस्टेंस अच्छा खासा है। जितना मोटा बनाओगे आपका कॉम्पोजिशन उतना ख़राब होगा।
एक फीलिंग, एक इम्प्रेशन के साथ काम करना है। अब इधर जो है आपको कुछ दिख नहीं रहा है, क्योंकि अगर आप इधर अगर आप ज़्यादा डिटेल करते हैं तो कहीं ना कहीं जो फोकस है उसमें वो ये अटैक करेगा आपको और आपका फोकस इधर लेके चला जाएगा। इसलिए इसको इतना रेंडम करें कि ये इग्नोर होता रह जाए, बस आपको इसमें ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। नीचे की तरफ हमेशा डार्क करें और ऊपर जैसे जा रहे हैं लाइट करें। क्यों? क्योंकि सनलाइट जो आ रहा है ना वो ऊपर में ज़रूर पड़ेगा, पेड़ के ऊपर में, झाड़ी के ऊपर में, इसलिए हमेशा नीचे की तरफ डेप्थ करना चाहिए, डार्क करना चाहिए। एक इम्प्रेशन बना के छोड़ देना है इसको। जितना ऊपर जाओ आप उतना लाइटली करते जाओ। अब मुझे इस साइड में जाना है, बिल्कुल इसको ऑफ करके निकल लेना है। ठीक है, पीछे का इधर का भी झाड़ी अगर है उसको भी बिल्कुल आप इसको बहुत फिनिशिंग से बना सकते हैं, इस तरह से Sketch कर सकते हैं। ये ऑयल पेंटिंग है जिसको मैं बना रहा हूँ, Sketch कर रहा हूँ। तो आप कोई भी कलर वाले रेफरेंस को भी आप Sketch कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर ये अब हम लोग को करना है घर में काम करना है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करना है, लाइट हम लोग को इधर से लेना है, तो इस वाले दीवार को पहले ऑफ करना है क्योंकि इधर शैडो पड़ रहा होगा। ठीक है, इधर एक दरवाज़ा भी रख लेते हैं हम लोग जो थोड़ा अंधेरा होगा, डार्क होगा। और इस वाले छप्पर का शैडो यहाँ पर इस दीवार में गिर रहा होगा थोड़ा सा।
इसका शेडो नहीं गिर सकता, सिर्फ इसका शेडो गिर सकता है। ठीक है, इस वाले का भी शेडो यहाँ पे गिर सकता है, और ये वाला पीछे वाला घर जो है वो किसी चीज़ के और शेडो से ये आधा इसमें छुपा हुआ है, ये शेडो गिरा हुआ है किसी चीज़ का। ठीक है, ये लाइन जो है वो थोड़ा डार्क होना है। अब ये घर हमको बिल्कुल दिख रहा है अच्छे से। यहाँ पर इस ग्राउंड में भी शेडो गिर रहा है पेड़ वगैरह का, क्योंकि इधर पेड़ वगैरह है कुछ जिसका शेडो गिर रहा है। आप बिल्कुल इस तरह से रेंडम ले ले, शेडो जैसे लेंगे ना आप, इसको थोड़ा सा वो बाहर करेगा शेडो, तो इसको बाहर करने में वो सपोर्ट करेगा। इस तरह का थोड़ा डिटेल वाला Sketch मैंने नहीं बनाया अभी तक, वीडियो थोड़ा लंबा हो जाए बट देखना ज़रूर, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और sketching करने का आइडिया लग जाएगा कि कैसे sketching किया जाता है। बहुत डिटेल नहीं किया जाता है बट हाँ जितना ज़रूरत है उतना आपको करना पड़ेगा। ये रास्ता भी सामने का बिल्कुल छुपा हुआ है ताकि जो फोकस है वो बिल्कुल स्ट्रांग बन सके, वहाँ जा सके हमारा नज़र। ऐसे जगहों को और भी बड़े अच्छे से डिटेल से किया जाता है बट मैं रेंडम इसलिए कर रहा हूँ टाइम को देखते हुए। इस तरह का आप भी Sketch बनाओ, या तो आप इसी को बनाओ और फिर मुझे आप इंस्टाग्राम में मुझे भेज सकते हो, करेक्शन करा सकते हो, मैं ज़रूर आपसे बात करूँगा, आप डिस्कस कर सकते हो मेरे साथ। ठीक है, इस घर का शेडो क्या होगा, इधर गिर रहा होगा, इसका शेडो इधर गिर रहा होगा। ठीक है, और बाकी यहाँ पर जितना कुछ मैंने ऐड किया है छोटे छोटे चीज़ों को Landscape में इसलिए जोड़ा जाता है ताकि उसमें खूबसूरती आ सके। जिसको भी Drawing sketching classes अगर ज्वाइन करना है मेरा तो आप ज्वाइन कर सकते हो। मैंने बिगिनर्स के लिए एक कोर्स डिज़ाइन किया है जो तीन महीने के लिए है, जिसमें Drawing sketching बेसिक से लेके मैं एडवांस लेवल तक आप लोगों को बताऊंगा और बहुत सारे सब्जेक्ट को मैंने कवर किया है। उसमें है still life, figure, portrait, landscape, perspective, figure perspective and बहुत डिटेल में है। जिस तरह से अभी मैं बता रहा हूँ इससे दो गुना आप डिटेल्स में उसको आप बहुत अच्छे से सीख सकते हो, ठीक है। जिसका फ़ीस मैंने सिर्फ पंद्रह सौ निन्यानवे रखा है। एक बार पेमेंट करना है आपको तीन महीने में, बस सिर्फ वन टाइम पेमेंट है। तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। जो बिगिनर हो, अगर Drawing sketching को अपना इम्प्रूव करना चाहते हो तो आप बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हो। ये ऑफ़र लिमिटेड टाइम के लिए है, फिर इसका फ़ीस बढ़ जाएगा। तो आप लोग जितना जल्द हो सके ज्वाइन करो। डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, आप मुझे मैसेज कर सकते हो व्हाट्सएप में, और अगर आप Facebook में देख रहे हैं तो आप मुझे कमेंट करें, ठीक है। इससे ज़्यादा हम लोग इसमें जितना डिटेल करेंगे वो इतना इसमें बढ़ता जाएगा काम और वीडियो और लंबा होता जाएगा, ठीक है। तो इतना में हम लोग इसको ख़त्म कर सकते हैं। Landscape को इस तरह आप डिटेल में Sketch कर सकते हैं। Landscape जब आप Sketch करते हैं तो सबसे पहले तो आपको फोकल पॉइंट डिसाइड करना है कि कहाँ रखना है, किसको दिखाना है, ठीक है। और डिवाइड लाइन के साथ पहले बनाना है, पहले डिवाइड करो, फिर पहले बेस लाइन बनाओ कि किसको कहाँ रखना है, उसका पहले एक लाइन लो, फिर उस चीज़ को वहाँ ड्रॉ करके पहले फिट करो, ठीक है। उसी तरह से अगर आप पीछे के चीज़ों को बना रहे हैं तो उससे पीछे जाओ जो सबसे सामने है, ठीक है। अगर आप डिवाइड लाइन में है तो वो छोटा है, उससे पहले है तो वो थोड़ा बड़ा, और पहले है तो और बड़ा। अभी ये जितना पहले आएगा ये घर उतना बड़ा होते जाता, ठीक है। लेकिन एक डिस्टेंस है जिसके वजह से इसका साइज जो है वो मिडिल साइज है, ना ही छोटा है और ना ही बड़ा है।
ठीक है। जो लेकिन फोकस जो है वो बिल्कुल सही है। जो अगर आप पहले देखोगे Sketch को या Drawing को तो सबसे पहले आपका नज़र जो जाएगा वो यहाँ पे जाएगा, उसके बाद ही कुछ दिखेगा। क्यों? क्योंकि बाकी चीज़ों को मैंने इग्नोर किया है। हम जो देख रहे हैं वो सिर्फ इस दोनों घर को देखना चाह रहे हैं, पहले इसको फिर इसको, और बाकी हमको एक फीलिंग है, इंप्रेशन है जो पीछे पेड़ वगैरह खड़ा है, ठीक है। तो हम इस तरह से Landscape को देख पाते हैं। Landscape में हम बनाते वही हैं जो हम देखते हैं। तो सबसे पहले देखना सीखना है आपको, ठीक है। इन सब डिटेल्स को मैंने अपने कोर्स में कवर किया है, तो आप लोग ज़रूर ज्वाइन करो। ये था Landscape का कुछ डिटेल्स जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। एक चीज़ मैं बता देता हूँ कि ये जितना गैप होगा, ठीक है, घर का साइज या आप जिस सब्जेक्ट को, ऑब्जेक्ट को बना रहे हो उसका साइज छोटा होता जाएगा, और इसका गैप जितना कम होगा उस सिचुएशन में आप बड़ा बना सकते हो। जैसे अगर इसका गैप अगर ये रखता मैं तो घर का हाइट हो सकता है बड़ा हो सकता है, क्योंकि ज़मीन का छोर आप बहुत दूर नहीं देख के सामने तक ही देख रहे हैं, तो उस सिचुएशन में घर का हाइट बढ़ सकता है। लेकिन अगर ये इसका छोर अगर आप यहाँ तक देखते हैं तो इस सिचुएशन में घर बड़ा होने का कोई चांस नहीं है, आपका कॉम्पोजिशन ख़राब होगा, कभी भी बड़ा नहीं करना, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल, बाय।